Good morning students, myself Vinay Yadav, department of chemistry, team CLC Sikar. मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कशन करने जा रहा हूं Physical Chemistry का जो हमारा Electrochemistry चैप्टर है उसका रिवीजन करेंगे हम लोग। ईयर 2019 और 20 में JEE मेंस ने जो पेपर्स कंडक्ट कराए हैं, अराउंड 22 पेपर्स कंडक्ट कराए हैं, उनके हर एक पेपर में जो Electrochemistry से क्वेश्चंस आए हुए हैं उनके थ्रू हम लोग रिवीजन करेंगे। तो Electrochemistry चैप्टर से करीब हमारे बाईस, इक्कीस या बाईस क्वेश्चंस आए हुए हैं आउट ऑफ 22 पेपर्स। तो हम ऐसा समझ सकते हैं कि Electrochemistry का जो वेटेज है वो on an average per paper out of 25 question JEE mains का फॉर्मेट हमें पता है और उसमें से एक क्वेश्चन हम लोगों को Electrochemistry से मिलेगा, तो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर माना जा सकता है। तो चलिए बेटा हम लोग Electrochemistry से अपनी बिगनिंग करते हैं। लेड स्टोरेज बैटरी का क्वेश्चन है बेटा, ओके, जिसको फैराडे लॉ से बहुत अच्छे से कनेक्ट किया है, आप इसको पढ़ सकते हो। Anodic half cell of lead acid battery is recharge using electricity of 0.05 Faraday, the amount of PbSO4 electrolyzed. ठीक है, हमसे क्या बोला जा रहा है जरा ध्यान से देखो। Amount of PbSO4 is electrolyzed during the process. ठीक है, एनोडिक हाफ सेल दे रखा है आपको, recharge during using electricity of 0.05 Faraday. ठीक है, ओके भाई। नाउ यहां क्या होगा, एनोडिक हाफ सेल है अपने पास, ठीक है, और इसको 0.05 फैराडे करंट पास कराया गया। वो हमसे एनोडिक हाफ सेल पे कितना इलेक्ट्रोलिसिस हुआ है PbSO4 का, इसके बारे में जानना चाह रहे हैं। तो पहले तो मैं आप लोगों को रिकॉल करा दूं कि लेड स्टोरेज बैटरी क्या होती है बेटा। ये सेकेंडरी स्टोरेज, सेकेंडरी बैटरीज के कैटेगरी में आती है, जिसको हम लोग बार बार रिचार्ज कर लेते हैं एक बार डिस्चार्ज होने के बाद। ठीक है, लेड स्टोरेज बैटरी में अगर आपको ध्यान हो तो बेटा क्या होता है, एनोड हाफ सेल किससे बना होता है, लेड से, और कैथोड हाफ सेल किससे बना होता है, ठीक है, PbO2। Lead के ऊपर कोटिंग होती है PbO2 की, जो कि यहाँ पे आ, किस तरीके से काम करता है बेटा, कैथोड की तरह, है ना। और एनोड हाफ सेल जब हम लोग बात करते हैं कि यहाँ पे एनोड हाफ सेल पे क्या हो रहा होता है, क्लियर, यहाँ पे जो है बेटा ड्यूरिंग डिस्चार्जिंग, जब ये सेल काम कर रहा होता है, मतलब ये एज एन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल काम कर रहा होता है, तो ड्यूरिंग डिस्चार्जिंग क्या होगा भाई, यहाँ पे पीबी जो है SO4 two minus के साथ मिलके PbSO4 discharge करता है बेटा प्लस टू इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब इस तरीके से जो है H2SO4 का जो इलेक्ट्रोलाइट होता है बेटा, एनोडिक हाफ सेल और कैथोडिक हाफ सेल जो है उनके बीच में जो इलेक्ट्रोलाइटिक जो है इलेक्ट्रोलाइट H2SO4 का भरा होता है उसकी डेंसिटी ज्यादा होती है और यहाँ पे उसका कंजम्पशन हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, सल्फेट आयन और इधर पे H plus ion और सल्फेट आयन दोनों ही कंज्यूम होंगे PbO2 का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, four H plus plus SO4 two minus plus two electron will give what, PbSO4 plus two H two O. ये क्वेश्चन हम लोग जानते हैं कैथोड हाफ सेल पे, क्लियर। तो अगर हम देखें कि इलेक्ट्रोलाइट धीमे धीमे कम होता जा रहा है, है ना। अगर हम स्टैंडर्ड कंडीशन में बात करें तो लेड स्टोरेज बैटरी का जो एक कॉम्बिनेशन होता है एनोड और कैथोड का, उनके बीच का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आता है टू वोल्ट, ठीक है बेटा, ओके। ईएमएफ जो है टू वोल्ट होता है और इसकी जो है H2SO4 की जो कॉन्सेंट्रेशन लेते हैं बेसिकली वो डेंसिटी के टर्म्स में 1.3 ग्राम पर एमएल होती है, ठीक है। और ये जब ड्रॉप होते होते बेटा 1.1 ग्राम पर एमएल आ जाती है, ठीक है, तो क्या होता है, सेल का जो बल्ब है वो सिग्नल दे देता है वहां पे कि भाई सेल जो है डिस्चार्ज हो चुका है, अब इसको हमें रिचार्ज करने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। हालांकि इसका कोई लेना देना नहीं है, आपका कॉन्सेप्ट पार्ट पे मैं यहाँ पे डील कर रहा था, ओके, कि आपको जब ये प्रॉब्लम एक्सप्लेन करूं तो आपको समझ में आए। अब जब ये जो डिस्चार्ज हो जाता है बेटा, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं कि अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब डीसी करंट से उसको जो है हम लोग रिचार्ज करते हैं, ठीक है। अब जब रिचार्ज करेंगे तो क्या होगा, देखो इसको जब हम लोग रिचार्ज करेंगे तो रिचार्ज के दौरान क्या होगा, एनोड हाफ सेल पे यहाँ पे जो भी रिएक्शंस होती हैं बेटा वो रिवर्सिबल मैनर में हो जाती हैं ड्यूरिंग रिचार्जिंग। ये तो मैंने डिस्चार्जिंग की रिएक्शन लिखी, तो एनोड हाफ सेल पे क्या होगा बेटा, यहाँ पे PbSO4, ठीक है, plus two electron will give what, Pb solid plus sulphate ion, ठीक है। अच्छा, तो अगर हम देखें यहाँ पे कि फैराडे लॉ से भी हम लोग जा सकते हैं, क्योंकि हमसे पूछा क्या जा रहा है, हमसे पूछा जा रहा है अमाउंट ऑफ PbSO4, okay, तो हमें वो अमाउंट PbSO4 की बतानी है जो कि इलेक्ट्रोलाइज इलेक्ट्रोलिसिस हो जाएगी। तो इलेक्ट्रोलिसिस PbSO4 का जब हमारा हो रहा है, ठीक है, तो जरा देखते हैं हम लोग बेटा, कि फैराडे लॉ से हम लोग जा सकते हैं, W is equal to क्या, ZQ, है ना, ओके। या हम सिंपली बोल सकते हैं दो फैराडे से एक मोल PbSO4 क्या हो रहा है, डिस्चार्ज हो रहा है। और हमने करंट कितना लिया बेटा, हमने 0.05 फैराडे यहाँ पे पास करा है, ठीक है। तो जरा देखते हैं हम लोग, हमारे पास Q जो है 0.05 फैराडे और ये Z इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंस क्या होगा, equivalent mass divided by F, और यहाँ पे Q कितना लिया बेटा, 0.05 F, ठीक है। अच्छा, इक्विवेलेंट मास क्या होगा बेटा, molar mass divided by valency factor, okay. Valency factor यहाँ पे कितना बेटा, 2 है ना, तो यहाँ पे 2F कर दिया, ये 0.05 F आ गया, F F cancel out हो गया। तो अब यहाँ पे क्या आएगा, देखो यहाँ पे आएगा M अपॉन, इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे आएगा M अपॉन 40, ओके। अब M अपॉन 40 आएगा तो यहाँ से क्या आ जाएगा बोलो, M अपॉन 40 कितना आएगा, M कितना है बेटा, मोलर मास आपको क्या दे रखा है इसका PbSO4 का 303, ओके। तो 303 यहाँ पे आएगा कि भाई अपन लोगों ने 303 लिया ना, तो 303 डिवाइडेड बाई 40, तो दैट कम्स आउट टू बेटा, ये पॉइंट लगा दो यहाँ पे 7, ओके, पॉइंट सिक्स, ठीक है ना, अराउंड 7.58 के आसपास आएगा, तो that is what 7.6, okay. So जरा हम देखते हैं ऑप्शन कोई दे रखा है बेटा, हाँ ऑप्शन नंबर 3 आप देखो तो option number 3 will be the correct answer, okay. तो आई होप समझ में आ गया होगा। तो इसके लिए देखो बेटा इंपॉर्टेंट बात जो थी इसमें लेड स्टोरेज बैटरी की आपको रिएक्शंस पता होनी चाहिए, ठीक है, तो आप लोग इसको कर पाते। और इस तरीके की जम्बल्ड प्रॉब्लम थोड़ी सी अच्छी बनती है, ओके, उसमें आपके दो या तीन कंसेप्ट यूज कर लिए जाते हैं। अगर आपको लेड स्टोरेज बैटरी के बारे में कुछ नहीं पता है, ठीक है, तो आप इसको आगे भी प्रोसीड नहीं कर पाओगे, भले ही आपको फैराडे लॉ आता है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, next question number 2, okay. Question number 2 क्या बोल रहे हैं देखो बेटा कि standard electrode potential of cell 2 volt at 300 kelvin, equilibrium constant आपको दे रखा है, ठीक है। अच्छा ऑप्शंस जरा देखें तो यहाँ पे एक्सपोनेंशियल के टर्म्स में दे रखा है, ओके, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पूछा है, है ना। अच्छा तो अगर हम देखें बेटा यहाँ पे तो देखो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का रिलेशन कैसे निकालेंगे, अपन को ये पता है बेटा delta G is equal to what, delta G naught, ठीक है, plus R T L N Q C, है ना। ये तो अपन लोगों को थर्मोडायनेमिक्स वाले रिलेशन से पता ही है। अब डेल्टा जी एट इक्विलिब्रियम क्या होता है? At equilibrium delta G is equal to क्या होता है? Delta G is equal to zero. अब डेल्टा जी जीरो हो जाएगा तो ई सेल भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि डेल्टा जी होता क्या बेटा? डेल्टा जी होता है आपका minus of N F E cell. Okay भाई, फ्री एनर्जी चेंज क्या होता है? मैक्सिमम ऑब्टेनेबल वर्क, है ना, और इलेक्ट्रिकल वर्क यहाँ पे क्या होगा? Minus of N F E cell. Clear? तो अब देखो यहाँ पे अगर हम देखें डेल्टा जी तो आपका हो गया जीरो, ई सेल भी आपका जीरो, ठीक है। तो बचा क्या बेटा, यहां से आया और साथ में क्या होगा, Q C is equal to K C, है ना। तो आप देखो यहाँ पे क्या होगा कि भाई delta G naught is equal to क्या आ जाएगा बेटा, minus of R T L N K C, यही लिखा जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं बेटा minus of N F E naught cell, ठीक है, is equal to minus of R T L N of K C, ठीक है। अच्छा जी, तो ई नॉट सेल क्या आ गया यहां से, देखो ई नॉट सेल आ गया आपका R T by N F L N K C, ठीक है। ये अपन लोगों का एक्सप्रेशन आ गया, रिजल्ट आ गया बेटा, ठीक है। अब देखो ये जो प्रॉब्लम अपन को पूछी गई है उसमें हम देखते हैं बेटा कि प्रॉब्लम क्या है और उसको हम फिर डील कैसे करें। ये एक्सप्रेशन मैंने अभी निकाल लिया क्योंकि इस एक्सप्रेशन की अपन को जरूरत पड़ेगी, है ना। इस क्वेश्चन में अपन लोगों को ई नॉट दे रखा है क्योंकि, और केसी पूछा गया है, ओके। अब यहाँ पे देखो कुछ यूजफुल वैल्यूज उन्होंने दे रखी है अपन को। आर की वैल्यू 8 दे रखी है, मतलब हमें 8 यूज करनी बेटा 8.314 की जगह, और फेराडे की वैल्यू 96000 दे रखी है, 96500 नहीं है, ओके। तो यहाँ पे अपन लोगों को ये बात ध्यान रखनी है। तो पुट करते हैं बेटा यहाँ पे वैल्यूज को, ठीक है। क्या दे रखा है यहाँ पे, ई नॉट आपको 2 वोल्ट दे रखा है, है ना, ओके। आर की वैल्यू 8, टेम्परेचर तो 300 केल्विन है, एन की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है 2, और यहाँ पे एफ कितना है अपने पास 96000, ठीक है, L N of K C, okay. तो यहां से क्या करें बेटा अपन लोग, इसको एल एन ऑफ के सी को एक साथ ले लो, ठीक है। यहाँ पे क्या है बेटा, two into two into nine six triple zero upon eight into three hundred, तो 300 ये कैंसिल आउट हो गया, ओके, फोर टू जा, ओके। तो यहां से क्या बचा बेटा, nine sixty upon six, okay, that comes out to be what, 160। तो L N of K C is equal to 160 बेटा, तो के सी इज इक्वल टू क्या आ गया, एक्सपोनेंशियल की पावर 160, है ना। ओके, तो आई होप समझ में आ गया होगा बेटा, क्लियर। तो ये ऑप्शन है अपन को कोई दे रखा है एक्सपोनेंशियल के टर्म्स में, यस, ओके। ई की पावर 160 अपन लोगों को ऑप्शन नंबर थर्ड दे रखा है। ओके, तो अपन लोग इस पे जा सकते हैं बेटा, ठीक है। नाउ तो 160 क्वेश्चन नंबर 3 पे आ जाते हैं बेटा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3, तो ये आसान सा क्वेश्चन था बेटा। Okay, electrochemical cell, galvanic cell अपन लोगों को दे रखा था। Now consider the following reduction processes. Okay, पूछा है रिड्यूसिंग पावर। ओके, तो रिड्यूसिंग पावर क्या होगी बेटा? रिड्यूसिंग पावर का मतलब खुद ज्यादा ऑक्सीडाइज होने की टेंडेंसी हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बेटा, रिड्यूसिंग पावर जो होती है ना, reducing power is directly proportional to the standard oxidation potential, ठीक है, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, क्लियर। तो अगर मैं बात करूं एसओपी स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ये हम लोगों को क्या दे रखा है बेटा, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, या तो हम लोग इन्वर्सली बात करें, ठीक है। तो स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जिंक का Zn two plus में क्या होगा, क्या होगा भाई, 0.76। ओके, कैल्शियम का क्या होगा बेटा, E naught of calcium two, calcium two plus two point eight seven, okay volt. यहाँ पे ई नॉट ऑफ मैग्नीशियम क्या होगा, एम जी टू प्लस में, that is two point three six volt. और यहाँ पे E naught of N I, N I two plus क्या होगा, that is zero point two five volt, ठीक है। तो एसओपी हाईएस्ट किसका दिख रहा है बेटा, एसओपी हाईएस्ट अगर हम देखें तो यहाँ पे अपन लोगों को हाईएस्ट एसओपी दिख रहा है कैल्शियम का, ठीक है, फिर उसके बाद मैग्नीशियम का, ठीक है। तो कैल्शियम के बाद मैग्नीशियम आएगा, मैग्नीशियम के बाद जिंक आएगा, फिर निकल आएगा बेटा। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है अपन को, option number 1, calcium, magnesium, zinc और nickel. Okay, so first will be the correct option, है ना। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बेटा। यहाँ पे ओके, क्वेश्चन नंबर 4 देखो, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 4 में क्या बोला जा रहा है, in the cell platinum two anodic half cell आपको दे रखा है बेटा हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का, और सिल्वर क्लोराइड और सिल्वर का कैथोडिक हाफ सेल दे रखा है। मतलब ये आपका metal, metal insoluble salt ion half electrode है और वो यहाँ पे हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है, ठीक है। अच्छा, कहानी कुछ आ, इस तरीके की हो रही होगी बेटा यहाँ पे कि इसको जरा इमेजिन करते हैं हम लोग, क्योंकि यहाँ पे देखो डबल स्लैश नहीं है बेटा, सिंगल स्लैश है, मतलब HCl यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट के तरीके से काम कर रहा होगा। कैसे देखो, पहले आगे की कहानी हम पढ़, पढ़ लेते हैं कि भाई अपन लोगों को सेल पोटेंशियल दे रखा है पॉइंट नाइन टू वोल्ट, ठीक है, और ten to the power minus six molal HCl solution is use the standard electrode potential, ठीक है, ओके। सिल्वर सिल्वर क्लोराइड का स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पूछा गया हमसे, ओके। तो सबसे पहले अगर हमें ये पता चल जाए कि इस सेल का स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या है तो हम लोग उसकी मदद से निकाल सकते हैं, ओके। चलो बढ़ते हैं बेटा इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। इसमें देखो हो क्या रहा है, अगर मैं बात करूं यहाँ पे एनोड हाफ सेल की बात करें तो एनोड हाफ सेल में क्या हो रहा होगा, H2, ठीक है, gives two H plus plus two electron, ठीक है। अच्छा, कैथोड हाफ सेल पे क्या हो रहा है, कैथोड हाफ सेल पे AgCl plus electron will give what the Ag plus Cl minus, okay। अच्छा, ऑब्वियस है ये तो एक्वस फेस में रहेगा बेटा, ये गैसियस फेस में रहेगा, क्लोराइड एक्वस फेस में रहेगा, ओके, और ये तो सॉलिड है, ठीक है। अच्छा, अब जरा हम लोग बात करें ओवरऑल सेल रिएक्शन क्या लिखी जाएगी इसके लिए, ओके। तो <clears throat> यहाँ पे ये बात ध्यान रखो बेटा कि कैथोड किसका बना हुआ है, AgCl, Ag and Cl minus, ठीक है, metal metal insoluble salt ion, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, H2, half of H2 plus AgCl solid gives what, Ag solid plus H plus aqueous plus Cl minus aqueous। ये पूरी फुल सेल रिएक्शन लिखी जाएगी इसकी, ओके। नाउ अब इसके लिए बेटा अपन लोग जब एक्सप्रेशन लिखेंगे किसका, ई सेल का, तो क्या लिखेंगे, E cell is equal to what, E naught minus of point zero five nine one upon one, ठीक है, ओके। हमें पॉइंट जीरो सिक्स लिखने को बोला है इन्होंने, ठीक है, R T by N F को टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, तो point zero six divided by what, यहाँ पे वन, लॉग ऑफ क्या आएगा बेटा, लॉग ऑफ आएगा H plus ion की कॉन्सेंट्रेशन इंटू Cl minus की concentration, okay, upon partial pressure of H two, ठीक है। अच्छा जी, अब देखो बेटा यहाँ पे अपन लोगों को इसका सेल पोटेंशियल कितना दे रखा, पॉइंट नाइन टू, ओके। तो अपन लोगों को ये वैल्यू तो दे दी है उन्होंने point nine two volt, E naught हमें पता करना है, ओके। यहां से क्या आएगा बेटा, minus of point zero six upon one, ठीक है। ध्यान दो यहाँ पे HCl एक ही है और दोनों ही एनोडिक हाफ सेल और कैथोडिक हाफ सेल दोनों ही क्या बेटा एक ही इलेक्ट्रोलाइट को यूज कर रहे हैं, कॉमन इलेक्ट्रोलाइट है यहाँ पे। जैसे हम ऐसे समझें कि एक बड़े चैम्बर में HCl भरा हुआ है, ठीक है, H plus and Cl minus, और यहाँ पे अपन लोगों को क्या है, एक हाइड्रोजन, ये प्लेटिनम वायर डाल के, ठीक है, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बनाया बेटा, ठीक है, यहाँ से हाइड्रोजन गैस पास कराई है, ठीक है, और <clears throat> यहाँ पे H plus ion के साथ ये ऑक्सीडाइज हो रहा है। इसी तरीके से यहाँ पे क्या है, हम लोगों ने एक प्लेटिनम वायर लिया है बेटा, यहाँ पे उसके साथ यहाँ पे कॉम्बिनेशन हम लोगों ने ले रखा है किसका, AgCl, और साथ में क्या है यहाँ पे बेटा, सिल्वर, ओके। तो AgCl और सिल्वर ये दो अलग अलग हम लोगों ने सॉलिड फेस में कोटिंग कर रखी है, समझ लो बात को। और यहाँ पे सॉल्यूशन क्या यूज हो रहा है, कॉमन सॉल्यूशन यूज हो रहा है। तो यहाँ पे जो कैथोड पे Cl minus use हो रहा है बेटा वो HCl का ही पार्ट है, ठीक है। तो वो क्या कह रहे हैं अपन लोगों को, अपन को बोल रहे हैं कि जो HCl की कॉन्सेंट्रेशन ले रखी है वो ten to the power minus six molal ले रखी है। अब ten to the power minus six molal ले रखी है, मतलब यहाँ पे क्या आएगा, H plus ion की भी कॉन्सेंट्रेशन क्या होगी बेटा, HCl की कॉन्सेंट्रेशन वो कह रहे हैं हमने टेन की पावर माइनस सिक्स मोलल ले रखी है, ठीक है। तो H plus भी कितना आएगा, टेन की power minus six, Cl minus भी क्या आएगा, टेन की पावर माइनस सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो गया बेटा, टेन की पावर माइनस ट्वेल्व हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका टेन की power minus twelve, okay. Now अब यहाँ से क्या आ रहा है बेटा, देखो ई नॉट आ जाएगा आपका zero point nine two plus point zero six, और ये आपका आ, इसको यहाँ पे भेजा तो यहाँ से आएगा plus point zero six log of ten to the power minus twelve, यहाँ से आएगा पॉइंट नाइन टू, ओके, ये आएगा minus zero point seven two, okay बेटा, ओके। यहाँ से क्या आ जाएगा अपने पास, ई नॉट की वैल्यू आ गई जीरो पॉइंट टू जीरो वोल्ट, ठीक है। अच्छा, अब अपन लोगों को पूछा क्या जा रहा है, अपन को पूछा जा रहा है कि electrode potential of silver chloride silver electrode जो है इसका पूछा जा रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर मैं ई नॉट की बात करूं बेटा तो ई नॉट क्या होगा, standard reduction potential of cathode, cathode किसका बना हुआ है, AgCl to AgCl minus, ठीक है, माइनस एनोड किसका बना हुआ बेटा, हाइड्रोजन का, ठीक है, तो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड आपका स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, ये कितना हो जाएगा, ये है आपका, ये तो जीरो होता है बेटा, 0.0 वोल्ट, तो अब ये क्या बचा, ये तो आ गया ई नॉट 0.20, तो ई नॉट कितना आया, AgCl to AgCl minus, इसकी वैल्यू आ गई आपकी 0.20। तो जरा हम देखते हैं 0.20 कोई ऑप्शन है क्या, ठीक है, ऑप्शन नंबर 3 दिख रहा है मेरे को, ठीक है, तो option number 3 will be 0.20। Okay बेटा, चलो नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ हम लोग बढ़ते हैं आगे, question number 5। Okay, question number 5 जो बोला जा रहा है अपन लोगों को, बोला जा रहा है कि फॉर द सेल, आपको एक सेल दे रखा है बेटा, आपको यहाँ पे कोई metal X plus oxidation state में है, एम सॉलिड में जा रहा है, different half cells and their standard electrode potential are given below, ठीक है, आपको एसआरपी वैल्यू दे रखी है अलग अलग इलेक्ट्रोड्स की, ठीक है, वो कह रहे हैं कि भाई आपको जिंक का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, ठीक है, जो कि एनोड की तरह काम कर रहा है बेटा, और यहाँ पे which cathode will give maximum value of E naught, ठीक है, तो maximum value of E naught देने के लिए क्या है बेटा, ई नॉट सेल जो होता है इसका मैक्सिमम वैल्यू हमें लेना है, ठीक है, ई नॉट ऑफ हम लोग क्या लिखते हैं, standard reduction potential of cathode minus standard reduction potential of anode. Anode तो फिक्स है बेटा, zinc two plus two zinc, okay, ये कितना दे रखा है अपन को, माइनस जीरो पॉइंट सेवन सिक्स, मतलब ये माइनस माइनस हो जाएगा plus zero point seven six, okay, हमें इसकी वैल्यू मैक्सिमम चाहिए तो ई नॉट ऑफ कैथोड जो है हम क्या पुट करें ताकि हम लोगों को ई नॉट मैक्सिमम मिले, ठीक है, तो ऑब्वियस है E naught of reduction potential of cathode जिसका मैक्सिमम दे रखा होगा, ठीक है, उसको हम लोग चूज करेंगे बेटा। तो यहाँ पे सबसे हाईएस्ट इलेक्ट्रोड पोटेंशियल किसका दे रखा है अपन लोगों को, एयू ऑरियम का जो है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल सबसे ज्यादा दे रखा है गोल्ड का, तो यहाँ पे AU plus three should be the metal जो होना चाहिए, AU plus three, okay, AU plus three to AU, ये आपको कैथोड की तरह सेलेक्ट करना चाहिए, ठीक है ना, समझ आ गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आगे बेटा, question number 6। Question number 6 अपन लोगों को क्या बोल रहे हैं, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट अपन को दे रखा है, ओके, और ई नॉट पता करना है, ठीक है। अभी अभी हम लोगों ने फॉर्मूला डिराइव करा था बेटा, फॉर्मूला क्या था अपने पास जो हमने डिराइव किया था, E naught is equal to minus of point zero five nine one upon two, ठीक है, और यहाँ पे क्या आएगा, log of आ, हाँ ठीक है, लॉग ऑफ क्या आएगा बेटा यहाँ पे, के इक्विलिब्रियम, क्योंकि अपन को केसी तो ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ई नॉट का हम लोगों ने ये फॉर्मूला निकाला था बेटा, ठीक है। ये अपन को दे रखा है कितना, टेन की पावर फिफ्टीन, मतलब टेन की पावर सिक्सटीन कर दो इसको, तो पॉइंट जीरो थ्री बचेगा अराउंड ये, और ये सिक्सटीन लॉग ऑफ टेन की पावर सिक्सटीन, ये कितना आएगा बेटा, ये रफली आएगा point zero three into sixteen, ये रफली पॉइंट ऑफ फोर एट आएगा, ठीक है। पॉइंट फोर एट के अराउंड कोई ऑप्शन दे रखा है बेटा volt, yes option number two आपको पॉइंट फोर एट के क्लोजेस्ट, मतलब क्योंकि हम लोग point zero five nine one रखेंगे तो ये पॉइंट फोर सेवन समथिंग ही आएगा, क्लियर। सो अपन के पास जो ऑप्शन आ रहा है वो कौन सा आ रहा है, option number two will be the correct answer, okay. चलिए तो बढ़ते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलो तो बेटा क्वेश्चन नंबर सेवन जरा ध्यान से पढ़ो, ये क्वेश्चन थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। The standard electrode potential of E naught and its temperature coefficient is d naught by dt for a cell are 2 volt and minus five into ten to the power minus. ये आपको ई नॉट की वैल्यू दे रखी है टू वोल्ट और <clears throat> जो टेम्परेचर कोएफिशिएंट है, देखो बेटा अभी तक जो है हम लोगों ने पढ़ा नर्न्स्ट इक्वेशन वगैरह, वहां पे ई सेल जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है उसमें टेम्परेचर का या थर्मोडायनेमिक्स का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं दे रखा है कि भाई किसी सेल का या इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो होगा किसी इलेक्ट्रोड का वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है कि नहीं, ठीक है। तो ये सबसे अच्छी प्रॉब्लम मानी जा सकती है, ठीक है, जो प्रीवियस ईयर में आई हुई है, क्योंकि थर्मोडायनेमिक्स का इसके साथ कोरिलेशन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को थोड़ा इत्मीनान से करेंगे। तो पहले तो मैं बात करता हूँ यहाँ पे कि इसको करें कैसे, ठीक है। तो इसमें देखो बेटा ये क्वेश्चन जो है आप लोग पढ़ सकते हो, यहाँ पे इलेक्ट्रोड विभव दे रखा है आप लोगों को और यहाँ पे टेम्परेचर गुणांक भी दे रखा है और आपको सेल दे ही रखा है बेटा, ठीक है। स्टैंडर्ड रिएक्शन एंथैल्पी पूछी गई है, ठीक है। तो स्टैंडर्ड रिएक्शन एंथैल्पी क्या होगी, देखो delta H naught is equal to what, minus of N F E naught plus N F T log of D E, sorry N F T D E cell D E naught cell by D T, ये आपका एक्सप्रेशन आएगा, ठीक है। एंथैल्पी का जो एक्सप्रेशन आएगा वो ये आएगा, ठीक है। अब ये एक्सप्रेशन कैसे आया मुझे तो याद है, ठीक है, लेकिन आप लोग अगर नहीं पढ़ा हो तो इसको जरा हम लोग ध्यान से देख लेते हैं बेटा, ठीक है। इसमें देखो कैसे करें इसको, अपन लोगों ने थर्मोडायनेमिक्स से ये तो पढ़े बेटा कि फ्री एनर्जी जो होती है डीजी, ठीक है, वो क्या होती है, डी एच और minus D of T S, ऐसा पढ़ा है अपन लोगों ने, ठीक है। ये पूरा कैलकुलेशन करते हैं हम लोग, D H, H is equal to U plus P V और ये सब, और minus of T D S minus of D T S, ठीक है। तो ये अपन लोग क्या करेंगे इसमें <clears throat> कि भाई टी डी एस और डी टी एस या minus of S D T, ठीक है, ये रखेंगे हम लोग। अब देखो यहाँ पे D U plus P V, इस पूरे को सॉल्व करके जब एक्सप्रेशन हम लोग निकालते हैं, यू की जगह हम लोग क्या लिखेंगे बेटा, क्यू प्लस डब्ल्यू और Q plus W, W is equal to minus P D V. तो यहाँ से डी जी का जो एक्सप्रेशन आता है वो क्या आता है, V D P minus of जो है आपका आएगा एस डी टी, ठीक है। अच्छा, अब देखो कोई भी सेल रिएक्शन की बात हो रही है यहाँ पे बेटा, अगर सेल की बात करें हम लोग तो कोई भी सेल, वर्किंग सेल जो होगा, अगर यहाँ पे टेम्परेचर वेरी कर रहा है तो वहां पे प्रेशर तो सेम रहा होगा बेटा। तो अगर हम देखें यहाँ पे कि एट कांस्टेंट प्रेशर, ये बात ध्यान रखना, यहाँ पे एट कांस्टेंट प्रेशर ये रिलेशन ध्यान रखना बेटा, ठीक है ना, ये रिलेशन आता है, ठीक है, गिब्स फ्री एनर्जी चेंज के लिए, okay, dG is equal to VDP minus SDT, इसको सॉल्व करोगे आप लोग खुद भी निकाल लोगे, ठीक है। एट इक्विलिब्रियम जब हम लोग देखते हैं या एट कांस्टेंट प्रेशर पे हम बात करते हैं तो कांस्टेंट प्रेशर पे जो है वीडीपी वाला फैक्टर क्या होगा बेटा, ये वाला जीरो हो जाएगा। अब यहां से बचेगा क्या, dG is equal to what, minus of SDT, ठीक है। अब यहां से क्या आएगा भाई, एस क्या आ जाएगा, minus of dG by DT, ठीक है, क्लियर। अच्छा, अब जब dG बाई dt आ गया बेटा यहाँ पे, तो क्या हम लोग यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं कि delta S is equal to what, minus of D by D T of delta G. ये अपन लोगों का थीम है पूरा, ठीक है। कांस्टेंट प्रेशर पे जो एंट्रोपी चेंज होगा बेटा आ, वो आपका आ गया minus of D delta G by delta T, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अब क्या करेंगे <clears throat> अपन लोगों को ये भी पता है बेटा कि delta G is equal to what, delta H minus T delta S, ठीक है। अब उन्होंने स्टैंडर्ड कंडीशंस पे बात करी है तो हम लोग स्टैंडर्ड कंडीशन पे बात कर लेते हैं। Delta G naught is equal to delta H naught minus T delta S naught. Delta H naught हमें फाइंड आउट करना है बेटा, ठीक है। तो delta H naught is equal to क्या होगा आपका, delta H naught is equal to delta G naught plus T delta S naught, ठीक है। ये कितना आएगा बेटा, ये तो आ गया minus of N F E naught cell, okay. और यहां से क्या आएगा बेटा, टी तो अपन लोगों का आ गया साथ में एन ए, इसको लिख दो अपन लोग minus of T of D delta G naught by D T, ठीक है। जब इसको भी माइनस एन एफ ही लिखोगे तो बेटा यहाँ से क्या आ जाएगा, एन एफ तो बाहर निकाल दोगे, ठीक है। यहाँ से क्या आएगा देखो, यहाँ से आएगा आपका N F T, okay, D और यहाँ पे E naught by D T. यही एक्सप्रेशन की बात कर रहे थे हम लोग, ठीक है। तो ये एक्सप्रेशन जानना जरूरी था, कई बच्चों को नहीं पता होगा ये कैसे करते हैं हम लोग, क्लियर। तो जरा एंथैल्पी की बात हो गई बेटा। अब इस एंथैल्पी चेंज का जो एक्सप्रेशन आया है, बस वैल्यूज पुट करने की देर है हम लोगों को और हम लोगों को आंसर मिल जाएगा। देखो यहाँ पे अपन लोगों को जो वैल्यूज दे रखी हैं उसको जरा हम देखते हैं। यहाँ पे देखो बेटा वैल्यूज अपन को क्या दे रखी हैं जरा देखते हैं हम लोग। वैल्यू अपन लोगों को दे रखी है हम्म दो वोल्ट आपका ई नॉट दे रखा है, ठीक है। तो इसको माइनस ऑफ जो सेल रिएक्शन दे रखी है बेटा जिंक और कॉपर की दे रखी है, तो यहाँ पे टू इंटू what Faraday की वैल्यू जो दे रखी है अपन को नाइन सिक्स डबल जीरो दे रखा है, है ना, तो नाइन सिक्स डबल जीरो, ठीक है। और आर की वैल्यू अपन लोगों को कितनी, ए आर की वैल्यू की अभी जरूरत नहीं पड़ रही फॉर्चुनेटली, ठीक है। यहाँ पे ई नॉट कितना दे रखा है बेटा, टू, ओके। नाउ यहाँ पे क्या आएगा भाई, एन एफ जो है again two into what nine six double zero, और यहाँ पे टेम्परेचर कितना है बेटा अपने पास, यहाँ पे देखो टेम्परेचर कितना है, हम्म टेम्परेचर अपन को दे रखा है थ्री हंड्रेड, ठीक है। और साथ में क्या दे रखा है बेटा, टेम्परेचर ग्रेडियंट दे रखा है अपन लोगों को minus of five into ten to the power minus four, ठीक है। अच्छा, अब यहां से अपन लोगों को सॉल्व करना बाकी है, बाकी तो हो गया बेटा। इसको सॉल्व जब हम लोग करेंगे, ठीक है, तो <clears throat> नाइन सिक्स डबल जीरो नहीं बेटा, ट्रिपल जीरो यहाँ पे दे, दे रखा है। एक काम करते हैं ना, फैराडे को अभी एफ के ही फॉर्म में लिखा रहने दो, ठीक है। तो यहाँ पे एफ आएगा, इसको कैलकुलेट करोगे आप, ठीक है, और इसको भी कैलकुलेट करोगे बेटा, यहाँ से आया माइनस फोर एफ और यहाँ से कितना आया माइनस ऑफ, ये आएगा आपका पंद्रह three three thousand into ten to the power minus, मतलब ये पॉइंट थ्री एफ आएगा, जीरो पॉइंट थ्री एफ। ये कितना आ गया बेटा, minus of four point three faraday, ठीक है, minus of four point three faraday जो है आपका डेल्टा एच नॉट हो गया। ओके, अब अपन लोगों को ऑप्शंस क्या दे रखे हैं इस पे हम बात करते हैं जरा, ठीक है। ऑप्शन देखो बेटा यहाँ पे अपन लोगों को, हाँ इसको जरा 4.3 इंटू नाइन सिक्स ट्रिपल जीरो, ठीक है, किलो जूल में आंसर करना है अपन लोगों को, ठीक है, किलो जूल में आंसर करना है, तो ये तीन जीरो हटा दो बेटा, क्योंकि अभी जो आंसर आएगा वो जूल में आएगा। तो डेल्टा एच नॉट जो है आपका वो माइनस टाइम्स ऑफ ये तीन जीरो हटा दो, ठीक है। अब यहाँ पे करीब करीब कितना आएगा, ये करीब 400 के आसपास आना चाहिए बेटा, ये 96 मतलब ऑलमोस्ट 100 मान लूँ, 430 से थोड़ा सा कम, ठीक है, 430 से थोड़ा सा कम, ठीक है, करीब 412 400 से तो प्लस ही रहेगा, ठीक है। तो मतलब ये 412 सबसे एक्यूरेट आंसर यही है, ठीक है, तो माइनस चार सौ बारह, क्लियर, समझ में आ गया बेटा। तो इस पूरी प्रॉब्लम का जो जान था वो ये था कि भाई थर्मोडायनेमिक्स का और एंथैल्पी ऑफ सेल रिएक्शन का क्या रिलेशन होता है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला याद रख लेना बेटा, आगे के लिए भी काम में आएगा। चलो नेक्स्ट अपन लोग बढ़ते हैं आगे आठवें क्वेश्चन की तरफ। अपन लोगों को दे रखा है बेटा क्या, lambda naught of H C L, N A C L, ये सब दे रखा है, ठीक है। If the conductivity of 0.001 molar H A is this one, degree of dissociation, ठीक है। तो कोई भी वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है बेटा, HA एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है अपन को पता है। तो वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए अपन लोग क्या करते हैं, जो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन निकालते हैं वो उस गिवन कंसंट्रेशन पे जो मोलर कंडक्टिविटी होती है upon limiting molar conductivity lambda naught C बेटा, ठीक है। ये फॉर्मूला निकालना है अपन को। लैम्डा नॉट सी तो हमें जो ये डेटा दे रखा है इसकी मदद से मिल जाएगा, ठीक है। अब लैम्डा सी कैसे निकाला जाए भाई, आपको लैम्डा सी दे रखा है बेटा, कैसे, देखो लैम्डा सी निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, थाउजेंड इंटू what, क्योंकि आपको यहाँ पे कंडक्टिविटी दे रखी है, क्या दे रखी है बेटा, के दे रखा है, तो कंडक्टिविटी कितनी होगी, thousand into K upon molar T, okay. तो यहां से आएगा आपका thousand into what, five into ten to the power minus five divided by what बेटा, यहां से मोलरिटी कितनी है अपने पास, पॉइंट जीरो जीरो वन, मतलब टेन की पावर माइनस थ्री, ओके। तो टेन की पावर माइनस थ्री, यहां से क्या आएगा बेटा, फिफ्टी आ गया, लैम्डा सी कितना आ गया, फिफ्टी, ओके। नाउ <clears throat> अब जो है अपन लोगों को निकालना क्या है, अब निकालना है अपन लोगों को Lambda naught C, lambda naught C किसकी मदद से निकालेंगे बेटा? देखो लैम्डा नॉट सी जो एच ए का होगा वो क्या होगा, lambda naught of H C L जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है ना। कोलराउश लॉ की मदद से हम लोग ये फॉर्मूला डिजाइन करते हैं बेटा। वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए जो लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस निकाली जाती है वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी की मदद से निकाली जाती है। तो lambda naught of H C L plus lambda naught of what, N A A minus of lambda naught of N A C L. अब जरा वैल्यूज पुट करते हैं बेटा, वैल्यूज क्या दे रखी हैं अपन को, ठीक है। वैल्यूज देखो इसकी, lambda naught of H C L क्या दे रखा है, lambda naught of H C L दे रखा है अपन को बेटा 425.9, 425.9, ठीक है, प्लस यहाँ पे आपको एन ए ए की जो वैल्यू दे रखी है वो 100.5 दे रखी है, तो 100.5 minus of lambda naught of NaCl क्या दे रखा है आपको 126.4, 126.4। तो यहां से क्या आएगा भाई, यहां से आएगा आपका ये जो है 126.4 आ गया, क्लियर। इसको जरा सॉल्व करते हैं बेटा, पाँच और एक छः, ओके दो, और यहाँ पे आएगा आपका 526 माइनस 126.4। तो कैलकुलेशन वाइज अगर हम देखें बेटा तो कैलकुलेशन बिल्कुल इजी है। JEE मेंस के पेपर में बस यही आसान, आ, अच्छी बात रहती है कि भाई कैलकुलेशन आपको बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड मिलेगी, सीधा सीधा अपन लोगों का lambda naught of H निकल आया कितना 400, और लैम्डा नॉट लैम्डा सी कितना निकाला था अपन ने बेटा 50, ठीक है। तो यहाँ से अल्फा कितना आएगा, अल्फा आएगा आपका 50 अपॉन 400, ठीक है, ये आएगा आपका वन बाई एट, और वन बाई एट कितना होता है बेटा 0.125, ये अल्फा की वैल्यू आ गई, ठीक है। तो जरा देखते हैं ऑप्शन को ये, yes option number two will be the correct answer, ठीक है। चलो बढ़ते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number nine. Okay question number nine देखते हैं। गिवन that, okay आपको, ओके जैसा कि हमें दिख रहा है बेटा यहाँ पे ये सारे एसआरपी वैल्यूज दे रखे हैं, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल। वो बोल रहे हैं कि स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो मैंने बताया था आप लोगों को कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होने के लिए क्या है बेटा एसआरपी वैल्यू ज्यादा होनी चाहिए, तो जिसका एसआरपी ज्यादा होगा उसकी ऑक्सीडाइजिंग पावर ज्यादा होगी, क्योंकि खुद तो रिड्यूस होगा, अगले को ऑक्सीडाइज करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, जिसका जो ऑक्सीडाइजिंग पावर होगा, ठीक है, सबसे ज्यादा किसका होगा बेटा, जिसका एसआरपी वैल्यू क्या है, हाईएस्ट है। तो एसआरपी वैल्यू हाईएस्ट किसका दिख रहा है, S two O eight two minus का, क्लियर, 2.05, देखो सबसे हाईएस्ट इसी का दिख रहा है बेटा, तो S two O eight two minus answer होगा इसका। बढ़ते हैं आगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Now calculate the standard cell potential in volt of the cell in which the following reaction takes place. ठीक है, रिएक्शन अपन को दे रखी है बेटा Fe2 plus Ag plus, आपको Fe3 plus, okay, plus Ag। अब इसमें करना कैसे है, ठीक है, आपको दे रखा है बेटा एक्स और वाई के टर्म्स में दे रखा है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे कैथोड कौन होगा बेटा, बट ऑब्वियस है सिल्वर का रिडक्शन हो रहा है। एनोड कौन होगा, आयरन, ठीक है, Fe2 plus का ऑक्सीडेशन हो रहा है तो Fe2 plus जो है आपका इस ऑक्सीडाइज हो रहा है, Ag plus reduce हो रहा है। तो इसका जो है अपन लोग जब ई नॉट निकालेंगे तो ई नॉट क्या आएगा, ई नॉट आएगा आपका सिल्वर का standard reduction potential minus of iron का Fe3 plus two Fe2 plus SRP, ठीक है। सिल्वर का कितना दे रखा है बेटा अपन को, एक्स वोल्ट दे रखा है। अच्छा, लेकिन अपन लोगों को Fe plus three से Fe plus two नहीं दे रखा है, ठीक है। बस यही सारा खेल है इस क्वेश्चन का। आपको दूसरे इलेक्ट्रोड पोटेंशियल तो दे रखे हैं Fe2 plus two Fe और Fe plus three to Fe, ठीक है, लेकिन आपको जो रिक्वायर्ड SRP value है Fe plus three की Fe plus two में वो नहीं दे रखी, ठीक है। तो जरा इसको सॉल्व करते हैं बेटा। देखो इसमें क्या दे रखा है, देखो Fe2 plus two Fe2 plus plus two electron, ठीक है, ये Fe दे रखा है बेटा कितना, E नॉट आपको दे रखा है Y वोल्ट, ठीक है, और Fe plus three to Fe, Fe plus three to three electron gives what, Fe, E naught कितना है अपने पास, Z वोल्ट, ठीक है बेटा। अब जब अपन लोगों को चाहिए क्या बेटा, अपन लोगों को चाहिए Fe plus three से Fe2 plus, ठीक है, इसके लिए E नॉट चाहिए, ठीक है। इसको मान के चलो बेटा ये जो है ना Fe plus three to Fe plus two, ये अपन लोगों को रिक्वायर्ड है और अपन लोगों को ये डेटा दे रखा है। तो इस केस में हम लोग कैसे करते हैं, सेल पोटेंशियल अगर इस इक्वेशन को, ठीक है, फर्स्ट इक्वेशन को ले लो बेटा और सेकंड इक्वेशन को ले लो, तो सेकंड इक्वेशन को तो एज इट इज लो, ठीक है, और फर्स्ट इक्वेशन का रिवर्स करके ऐड कर दो, ठीक है, और फर्स्ट इक्वेशन का जब रिवर्स करोगे तो वो क्या हो जाएगा, माइनस वाई, ठीक है। लेकिन अपन लोग इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को डायरेक्ट ऐड नहीं कर सकते हैं, ठीक है बेटा, मतलब E naught one plus E naught two नहीं कर सकते आप, ठीक है। आप कर क्या सकते हो बेटा, अगर इसको मैं थर्ड रिएक्शन थर्ड रिएक्शन मान लूं तो थर्ड रिएक्शन जो होगी, ठीक है, वो सेकंड और फर्स्ट के इनवर्स करके ऐड करने से जुड़ेगी। तो अपन लोग delta G naught three is equal to क्या लिख सकते हैं बेटा, delta G naught two ठीक है, और plus delta G naught one या delta minus delta G naught, ठीक है, वन डिवाइडेड बाई, या जनरल फॉर्मूले के टर्म्स में लिखूं तो delta G naught one plus delta G naught two, okay, और यहाँ पे ये अपन लोग गिब्स फ्री एनर्जीज को तो ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से क्या होगा, डेल्टा जी नॉट थ्री मतलब ई नॉट थ्री क्या आएगा, ई नॉट थ्री आएगा बेटा N one E naught one plus N two E naught two, ये जनरल फॉर्मूला मैं डिराइव कर रहा हूं यहाँ पे, और ये क्या आएगा एन थ्री। समझ लो बात को। तो यहाँ अपन लोग एन वन कितना बेटा, आ, अगर मैं इस रिएक्शन की बात करूं तो इसके लिए कितना है बेटा, एन वन कितना है, तीन इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है तो three Z, okay. N two कितना है बेटा, ये एन टू जो है आपका वो कितना है, वहां पे दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांजेक्शन हो रहा है तो अपन लोग लिखेंगे दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांजेक्शन हुआ है, और यहाँ पे इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना होगा बेटा, माइनस वाई, तो यहाँ पे क्या होगा minus of two Y upon N three कितना है, एन थ्री आपका है थ्री, ओके। अब यहां से क्या होगा, E naught three is equal to what, ये आ जाएगा बेटा, सॉरी ये तो आपका एक ही इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पे एक ही इलेक्ट्रॉन आएगा, ठीक है। अब देखो बेटा अपन लोगों को जो डिजायर्ड फॉर्म था, मतलब जो डिजायर्ड एसआरपी वैल्यू थी वो मिल चुकी है, Ag plus two Ag, ठीक है। ये कितना होगा, x minus of what, three Z minus two Y, ठीक है, इसकी वैल्यू पुट कर दी। ये फॉर्मूला ध्यान रखना बेटा, ठीक है ना, कभी भी गिब्स फ्री मतलब इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को डायरेक्ट ऐड मत कर देना, ये काफी बार रिपीटेड कॉन्सेप्ट है, ओके, पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर हम इसको देखें बेटा तो यहाँ से क्या आएगा, x plus two Y minus three Z, okay, ये ई नॉट है। तो जरा चेक करते हैं कोई ऑप्शन दे रखा है क्या, x plus two Y minus three Z, okay, option number three, okay, ये आप लोगों को दे रखा है option three, x plus two Y minus three Z, okay. तो <clears throat> बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो बेटा, the standard Gibbs energy for the given reaction, given cell reaction in kilojoule per mole, ठीक है भाई, ई नॉट आपको दे ही रखा है और स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी, इससे आसान क्वेश्चन तो कोई हो ही नहीं सकता बेटा, क्लियर। आपको स्टैंडर्ड फ्री एनर्जी चेंज दे रखा है minus of N F E naught cell, ठीक है, minus of N F E naught cell minus of two electron Faraday कितना बड़ा नाइन सिक्स ट्रिपल जीरो, ठीक है, और आपने ई नॉट कितना ले रखा है टू, ठीक है। तो यहाँ पे अपन लोगों को किलो जूल में निकालना है बेटा, तो किलो जूल से तीन जीरो तो ये हटाई दो, ठीक है ना, माइनस ऑफ कितना आएगा थ्री एट्टी फोर आएगा आंसर, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर Three will be the correct answer. बढ़े आगे, बहुत आसान क्वेश्चन था, इससे आसान क्या होगा, क्लियर, स्ट्रेट फॉरवर्ड, वो भी सिंपल फॉर्मूला बेस्ड, फॉर्मूला भी सिंपल, कुछ करना ही नहीं था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं बेटा, question number two twelve. A solution of nickel nitrate is electrolyzed between platinum electrodes using 0.1 Faraday. ठीक है भाई, how many mole of nickel will be deposited at cathode. ठीक है, तो आसान है बेटा, ठीक है, देखो कैसे करते हैं इस तरीके क्वेश्चंस को। निकल नाइट्रेट में एक्वा सॉल्यूशन लेंगे तो Ni2 plus aqueous form में रहेगा बेटा, two electron gives what, Ni solid. ठीक है, तो निकल के कितने मोल डिपॉजिट होंगे बेटा, ठीक है ना, अगर अपन लोग दो फैराडे करंट पास कराते हैं, ठीक है, तो अपन लोगों को कितना मिलता है, एक मोल निकल। ठीक है, आप फैराडे लॉ से भी जा सकते हैं, ये डायरेक्ट मोल पूछा है बेटा तो इस इक्वेशन को लिख के ही हम लोग डायरेक्ट निकाल सकते हैं। आपको पॉइंट वन फैराडे दे रखा हो तो क्या करेंगे अपन लोग, ठीक है, one upon two F into what, point one faraday. ठीक है, एफ एफ कैंसिल आउट हो जाएगा बेटा, ठीक है, यहां से क्या आएगा, पॉइंट जीरो फाइव आएगा। Clear, so point zero five mole is the answer. ठीक है, बढ़ते हैं आगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number thirteen, okay, question number thirteen क्या बोल रहे हैं कि भाई conductivity always increases with decrease in concentration of electrolyte. ठीक है, मतलब हम डाइल्यूशन कर रहे हैं, कंसंट्रेशन डिक्रीज कर रहे हैं तो मतलब डाइल्यूशन कर रहे हैं। ठीक है, अच्छा, ऑलवेज इंक्रीज विथ, देखो बेटा यहाँ पे कंडक्टिविटी की जहां तक बात है तो वो के जो होता है, के is equal to क्या होता है अपन लोगों को पता है, G into cell constant L upon A. ठीक है, तो अगर हम देखें कि कंडक्टिविटी एल की वैल्यू वन रखते हैं, एरिया वन रखते हैं, ठीक है, वन सेंटीमीटर और वन सेंटीमीटर स्क्वायर, तो मतलब टोटल वॉल्यूम कितना आता है, वन एम एल। ठीक है, तो बेसिकली अगर हम लोग बोलें तो के की डेफिनेशन क्या है, के जो कंडक्टिविटी होती है it is the conductance G of one M L solution. ठीक है, मतलब conductance per M L solution is called as conductivity. Okay, तो जब हम लोग बात करेंगे डाइल्यूशन बढ़ाएंगे तो डाइल्यूशन बढ़ाने से क्या होगा, डाइल्यूशन बढ़ाने से नंबर ऑफ आयंस क्या होंगे बेटा, पर यूनिट वॉल्यूम क्या होंगे, घटेंगे। और पर यूनिट वॉल्यूम अगर नंबर ऑफ आयंस घटेंगे तो पर यूनिट वॉल्यूम कंडक्टेंस भी क्या होगी, घट जाएगी। कंडक्टेंस पर यूनिट वॉल्यूम घटेगी, ओवरऑल कंडक्टेंस तो बढ़ती है डाइल्यूशन करने से, हमें पता है, ठीक है, लेकिन कंडक्टेंस पर यूनिट वॉल्यूम घटेगी बेटा, ठीक है, तो के की वैल्यू तो घटेगी, ठीक है, सो हेंस के will decrease, ठीक है, डाइल्यूशन करने से। तो पहला स्टेटमेंट जो बोल रहे हैं अपन लोगों को कि कंडक्टिविटी ऑलवेज इंक्रीजेस, ऐसा नहीं है, ठीक है, कंडक्टिविटी तो आ, घटेगी। तो S जो है रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया बेटा, S1 तो गलत हो गया। S2, molar conductivity always increases with decrease in the concentration of electrolyte, ठीक है, वो डाइल्यूशन के बारे में बोल रहे हैं कि मोलर कंडक्टिविटी के साथ क्या होगा बेटा, ठीक है। तो मोलर कंडक्टिविटी क्या होती है, लैम्डा सी क्या होता है, लैम्डा सी होता है आपका कंडक्टिविटी, ओके, या thousand K divide by M. Basically lambda C जो होता है बेटा molar conductivity, it is the conductivity of one mole of electrolyte, ठीक है, that is possessed by या that is occupied by V M L of solution, ठीक है। तो वी एम एल सॉल्यूशन की बात हो रही है यहाँ पे, ओके, या हम लोग बोलेंगे कि भाई के इंटू we ऐसे लिख सकते हैं बेटा। ये वी एम एल सॉल्यूशन क्या है, <clears throat> ये आपका वी एम एल सॉल्यूशन एक मोल कैरी करता है, समझ लो बात को, ठीक है। तो वो ऑब्वियस है डाइल्यूशन करने से वी बढ़ेगा बेटा, ठीक है। तो याद रखो कि कंडक्टेंस जो मोलर कंडक्टिविटी है वो एक मोल की कंडक्टेंस है और वो मोल वी एम एल सॉल्यूशन में डिसॉल्व है, ठीक है। तो एंटायर सॉल्यूशन की बात हो रही है बेटा, ठीक है। तो हमने मोल तो चेंज करे नहीं है, आपने वॉल्यूम अगर इंक्रीज करा तो क्या होगा, यहाँ पे आपकी लैम्डा सी की वैल्यू बढ़ेगी। तो याद रखना कि मोलर कंडक्टिविटी या इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी बढ़ती है अगर हम लोग डाइल्यूशन करेंगे तो, ठीक है, डाइल्यूशन बढ़ाएंगे तो क्लियर। तो S2 जो स्टेटमेंट है, ठीक है, S2 क्या है बेटा, ये करेक्ट स्टेटमेंट है, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है। ऑप्शन कौन सा करेक्ट बैठेगा, देखो S1 is wrong and S2 is correct, ठीक है। Option number three should be the correct answer, okay. बढ़ते हैं बेटा आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ, ओके। यहां देखो बेटा अपन लोग कैसे इस ग्राफ को देखें। अपन लोगों को एक बात तो पता है कि भाई लैम्डा सी जो होता है, लैम्डा सी क्या होता है भाई, लैम्डा सी होता है आपका lambda naught C minus A root C बेटा, ठीक है। अब लैम्डा नॉट सी क्या होगा भाई, जैसे lambda naught of C K C L क्या होगा, lambda naught of K plus plus lambda naught of C L minus, ठीक है। और lambda naught of NaCl क्या होगा, अपन लोगों को NaCl और KCl के मोलर कंडक्टिविटी के ग्राफ को कंपेयर करना है बेटा कॉन्सेंट्रेशन के साथ, ठीक है। Lambda naught of Na plus plus lambda naught of Cl minus, ठीक है। अब देखो अगर हम लोगों को ध्यान हो बेटा तो यहाँ पे Cl minus तो कॉमन है, ठीक है। अब किसका lambda naught limiting molar conductance किसका ज्यादा होगा, तो कंडक्टेंस अगर हम बात करें तो फर्स्ट <clears throat> जो एल, एल्कली मेटल्स हैं, एल्कली मेटल्स की जो हाइड्रेशन एनर्जी है बेटा सबसे ज्यादा लिथियम की होती है, तो उसका साइज सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। तो साइज सबसे ज्यादा होने की वजह से उसकी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी क्या होती है सबसे कम, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी का जो ऑर्डर लिख रहा हूं मैं वो ये है आपका K plus aqueous then okay and so on, ठीक है। तो अगर हम देखें K plus की मोलर कंडक्टिविटी या limiting conductivity molar conductivity Na plus से ज्यादा होगी बेटा, तो that for sure कि lambda naught of KCl will be greater than lambda naught of NaCl, पहली बात, ठीक है। तो एक तो इंपॉर्टेंट बात ये है यहाँ पे नोट करने जैसी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है बेटा अगर ग्राफ की बात करूं तो ग्राफ कौन सा सही रहेगा अपने, ठीक है, ग्राफ कौन सा सही रहेगा, KCl कहाँ कहाँ ज्यादा है, ये तो नहीं हो सकता बेटा लैम्डा नॉट ऑफ, है ना, और ये भी नहीं हो सकता क्योंकि लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी यहाँ पे चेक करो आप NaCl और KCl की। अब सवाल इन दोनों का है, ठीक है, कि भाई सेकंड ऑप्शन और थर्ड ऑप्शन, तो ध्यान रखो बेटा यहाँ पे ये लाइन क्यों क्रॉस करेंगी, ठीक है ना, कोई वजह ही नहीं है क्योंकि दोनों का जो ये वाला फैक्टर है, ठीक है, स्लोप वाला फैक्टर, ठीक है, वो तो सेम ही रहने वाला है ना, क्लियर। तो ये इस तरीके से पैरेलल लाइन आएंगी, second option will be the correct answer. समझ में आ गया? बढ़ते हैं आगे बेटा, नेक्स्ट नेक्स्ट अपन लोगों को जो दे रखा है, ओके, फिर से एक ऑक्सीडाइजिंग पावर का क्वेश्चन आ गया बेटा, क्लियर। अगेन ऑक्सीडाइजिंग पावर, फिर से वही जवाब, ठीक है, कि ऑक्सीडाइजिंग पावर जो होगी वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है बेटा, एसआरपी वैल्यू जिसकी ज्यादा होगी उसका ओपी ज्यादा होगा, ठीक है। तो एसआरपी वैल्यू ज्यादा किसकी है, एसआरपी वैल्यू हम देख सकते हैं यहाँ पे सबसे ज्यादा किसकी हुई 1.81, क्लियर, कोबाल्ट प्लस थ्री, और फिर उसके बाद 1.67 सेरियम, ओके, और फिर उसके बाद बिस्मथ, क्लियर। तो अपन के पास जो ऑर्डर आएगा बेटा वो क्या आएगा, कोबाल्ट प्लस थ्री, फिर बिस्मथ सॉरी लेड, है ना। तो कोबाल्ट प्लस थ्री के बाद आ रहा है आपका पीबी प्लस फोर, फिर उसके बाद आ रहा है cerium plus four and bismuth plus three, ठीक है। तो अगर हम देखें ऑप्शन कोई मैच कर रहा है, yes, option number four will be the correct answer, ठीक है ना। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 15, मतलब अपन लोग देख सकते हैं कि रिपीटेडली इसी पैटर्न पे तीन क्वेश्चन हम लोगों को मिल चुके हैं, है ना, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग। नाउ क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं बेटा, the decreasing order of electrical conductivity of the following aqueous solution is, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की बात यहाँ पे हो रही है, तो बेसिकली इसको थोड़ा सा अपन लोग दूसरे एंगल से देखें प्रॉब्लम को। 0.1 molar formic acid, 0.1 molar acetic acid and 0.1 molar benzoic acid, ठीक है। तो अगर हम देखें यहाँ पे 0.1 molar formic acid, 0.1 molar acetic acid और 0.1 मोलर बेंजोइक एसिड, ठीक है। तो <clears throat> ये सभी वीक एसिड है बेटा, और जिस वीक एसिड के करस्पॉन्डिंग आयनाइजेशन ज्यादा होगा, क्लियर, उसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ज्यादा होगी। तो अब देखो यहाँ पे फॉर्मिक एसिड, ठीक है, एसिटिक एसिड और बेंजोइक एसिड, ठीक है, तो जिसका के वैल्यू ज्यादा होगा उसका डिसोसिएशन ज्यादा होगा, जिसका डिसोसिएशन ज्यादा होगा वो क्या करेगा बेटा, H प्लस आयन ज्यादा प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, अच्छा जी, अब यहाँ पे H प्लस आयन जो है ज्यादा प्रोड्यूस कौन करेगा, या आयंस की कॉन्सेंट्रेशन जिसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन ज्यादा होगा, जिसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन ज्यादा होगा बेटा, क्लियर, वो क्या करेगा आपका अल्फा अपन को जिसका ज्यादा होगा, ठीक है, उसी की कंडक्टिविटी ज्यादा होगी, और अल्फा किसका ज्यादा होगा, जिसका के ज्यादा होगा बेटा। अब के तो अपन को ध्यान नहीं है, लेकिन अपन लोगों को जो है पीके वैल्यू याद है तो भी ठीक है, नहीं भी याद है तब भी अपन लोगों को ये पता है, क्लियर, कि फॉर्मिक एसिड और एसिटिक एसिड में बेटर एसिड कौन है बेटा, फॉर्मिक एसिड, क्योंकि यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप का प्लस आई इफेक्ट लगता है, ठीक है, तो C H three C O H, ठीक है, इसका प्लस आई इफेक्ट होने की वजह से फॉर्मिक एसिड जो है बेटर एसिड बेटा, ठीक है। इसी तरीके से बेटा बेंजोइक एसिड में कंबाइन इफेक्ट लगता है, ठीक है, प्लस एम और माइनस आई, तो दोनों का रिजल्टेंट जो निकल के आता है, ठीक है, अगर ध्यान हो आप लोगों को तो फॉर्मिक एसिड जो है आपका फोर पॉइंट जो है सॉरी इसका 4.7 होता है, इसका 3.7 होता है, ठीक है, और बेंजोइक एसिड आपका होता है 4.2, ठीक है। तो जिसका पीके वैल्यू सबसे कम होगा उसका डिसोसिएशन ज्यादा होगा, क्लियर। तो <clears throat> देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले कौन सा आएगा बेटा, फॉर्मिक एसिड। फॉर्मिक एसिड के बाद कौन सा आएगा यहाँ पे, बेंजोइक एसिड, और बेंजोइक एसिड के बाद कौन सा आएगा, एसिटिक एसिड, ठीक है। तो ये आपका के का वैल्यू हो गया है ना, और के के वैल्यू के हिसाब से ही हम लोगों की जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस होगी वो आ, सबसे ज्यादा फॉर्मिक एसिड की होगी, क्योंकि इसका ही डिग्री ऑफ डिसोसिएशन ज्यादा होगा। आई होप समझ में आ गया होगा, क्लियर। बढ़ते हैं आगे। नाउ तो क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं हम लोग बेटा। यहाँ पे given that standard potential E naught आपको दे रखा है Cu2 plus, ठीक है ना, Cu2 plus plus two electron gives what, Cu solid, इसके लिए E naught 1 आपको दे रखा है बेटा। फिर आपको दे रखा है Cu plus plus electron gives what, Cu solid, इसके लिए आपको E naught 2 दे रखा है, आया ना, ठीक है। नाउ अब यहां देखो अपन लोगों को पूछा जा रहा है कि भाई E naught Cu two plus का Cu two two plus two Cu plus क्या होगा, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे अपन लोगों को Cu plus निकालना है, ओके। नाउ अब देखो यहाँ पे C U plus aqueous, यहां से आ गया आपका ई नॉट थ्री, क्या आ गया ई नॉट थ्री, ये फाइंड आउट करना है। ओके बेटा, अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पे कि इसके लिए करस्पॉन्डिंग मान लो डेल्टा जी नॉट वन है, इसके लिए डेल्टा जी नॉट टू, और ये क्या होगा बेटा डेल्टा जी नॉट थ्री। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, थर्ड इक्वेशन जो दे रखी है वन टू एंड थ्री, ओके, यहां देखो थर्ड इक्वेशन अपन लोगों को जो दे रखी है उसको हम कैसे फ्रेम कर सकते हैं। Third equation will be equal to the summation of first and reverse of second, है ना। अच्छा, तो फिलहाल अपन लोग यहाँ पे क्या करें बेटा, डेल्टा जी नॉट थ्री क्या होगा, delta G naught one plus delta G naught two जो होता है, जब रिवर्स करेंगे तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा बेटा, ठीक है। अच्छा, अब देखो यहाँ पे इसको जब एनएफई के टर्म्स में लिखेंगे तो यहां से क्या आएगा, N three E naught three is equal to what, N one E naught one minus N two E naught two, ऐसा लिख सकते हैं बेटा, ठीक है। यहां से देखो ई नॉट थ्री क्या निकल के आएगा भाई, ई नॉट थ्री आएगा आपका N one E naught one, N one कितना बेटा फर्स्ट रिएक्शन का सेक टू, ओके, और ये आपका ई नॉट वन कितना दे रखा है पॉइंट थ्री फोर है ना, जीरो पॉइंट थ्री फोर, क्लियर। तो ये आएगा zero point three four plus okay zero point five two two, तो यहां से प्लस का क्या हो जाएगा बेटा माइनस हम लोगों ने, ठीक है, रिवर्स करेंगे इसको तो minus of one electron into zero point five two two upon what, N three कितना बेटा, एन थ्री थर्ड रिएक्शन के लिए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने इन्वॉल्व हैं वन, क्लियर। अब अपन लोगों को सॉल्व करना बाकी रह गया है, ओके। तो यहां देखते हैं बेटा, यहाँ पे अपन लोग देखेंगे तो यहाँ पे आ गया zero point six eight minus zero point five two two, ठीक है, क्या आएगा देखो आ, यहां पे अगर हम देखें तो यहाँ पे आपका eight five, okay six eight zero, यहाँ पे एट फाइव थ्री और यहाँ पे आपका zero point one five eight, okay. So answer will be what बेटा zero point one five eight volt. तो ये आपका थर्ड आंसर करेक्ट होगा, है ना, ओके, दिख रहा है ना अपन को, ये थर्ड ऑप्शन जो है अपन का करेक्ट जाएगा, क्लियर। बढ़े आगे। नाउ नेक्स्ट अपन लोगों का जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर 18 है। 18 नंबर पे आगे बढ़ते हैं हम लोग बेटा, देखते हैं।
18 क्या कह रहा है? Okay, the equation that is incorrect, कौन सा समीकरण गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, अगर हम यहाँ पे लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटीज के रिलेशन को देखें तो हमें एक कोलरॉस लॉ की याद आ रही होगी बेटा, ठीक है। कोलरॉस लॉ जो है अपन लोगों को क्या बोलता है बेटे कि भाई कोई भी इलेक्ट्रोलाइट है तो इलेक्ट्रोलाइट का जो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी होता है that is the summation of limiting molar conductivity of individual cations and anions, उसका सम होता है, है ना। तो जैसे कि हम बात करें कोलरॉस लॉ, तो यहाँ पे वाटर क्या है बेटा, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है और एक वीक इलेक्ट्रोलाइट, जैसे अगर वाटर की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी लिखेंगे तो lambda naught of H plus and lambda naught of OH minus ये लिखा जाएगा। अब हमें पता है बेटा कि वाटर के लिए या वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी को आ, हम लोग एक्सपेरिमेंटली ऑब्टेन नहीं कर पाते हैं। इस वजह से क्या है, हम लोग इसको थ्योरेटिकली जाते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की हेल्प से। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी हमें पता होती है, ठीक है ना, एक्सपेरिमेंटली नोन है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, ये अपन लोग स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट H plus कहाँ से मिल जाएगा बेटा, lambda naught of HCl से, ठीक है भाई, okay, plus lambda naught of OH minus कहाँ से मिल जाएगा बेटा, लैम्डा नॉट ऑफ NaOH से, ठीक है, माइनस Na plus और Cl minus को हमें हटाना है तो लैम्डा नॉट ऑफ NaCl कर दो। बात समझ में आ रही है? तो ये फर्स्ट ऑप्शन जो है आपका वो तो करेक्ट हो गया, इनकरेक्ट पूछा है हमसे। अच्छा यहां देखो बेटा, lambda naught of second option में देखते हैं हम लोग, lambda naught of NaBr minus lambda naught of NaCl, okay, यहां से क्या निकल के आएगा बेटा, lambda naught of Br minus का डिफरेंस किसके साथ, lambda naught of Cl minus, क्योंकि Na plus तो कॉमन है दोनों में, ठीक है। तो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी में Na plus की मोलर कंडक्टिविटी तो घट जाएगी, ओके, कैंसिल आउट हो जाएगी। अब यहाँ पे lambda naught of KBr minus lambda naught of KCl, ठीक है। ये ऑब्जर्वेशन कोलरॉस ने किया और उसी के बेसिस पे उन्होंने बोला था कि भाई जो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी होती है that is the sum of the limiting molar conductivity of individual ions, ठीक है। तो यहाँ पे देखो lambda naught of Br minus और lambda naught of Cl minus, ये रिजल्ट ऑब्टेन किया। स्टेटमेंट जब उन्होंने दिया तो इस तरीके के कई सारे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट को ऑब्जर्व करा उन्होंने, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी करेक्ट दिख रहा है बेटा, ओके, ये भी करेक्ट, ये भी करेक्ट। Now अपन लोग नेक्स्ट ऑप्शन पे जाएं। नेक्स्ट ऑप्शन क्या बोल रहा है अपन को कि भाई lambda naught of NaBr minus lambda naught of NaI, ठीक है। यहाँ पे कैटायन कॉमन है बेटा, तो थर्ड ऑप्शन में जो निकल के आएगा वो आएगा लैम्डा नॉट ऑफ जो है B R minus और minus lambda naught of I minus, ठीक है। अच्छा, is equal to क्या होगा, यहाँ पे B R B R cancel out होगा, तो यहाँ से lambda naught of K plus minus lambda naught of N A plus. यहाँ पे कोई रिलेशन वैलिड ही नहीं हो रहा बेटा, ये इस तरीके का। ये एनाइंस का डिफरेंस है, कैटाइन कॉमन था, यहाँ पे एनाइन कॉमन है, कैटाइन का डिफरेंस है, ठीक है। तो ये अपन लोग कुछ होगा भी नहीं, इक्वल नहीं होगा, clear. So third option should be the incorrect one, है ना। फोर्थ ऑप्शन भी चेक कर लेते हैं बेटा, फिर से वही बात है, यहाँ पे क्या है, एनाइन कॉमन है, K plus N A plus minus का एन ए प्लस का डिफरेंस, और यहाँ पे K plus और एन ए प्लस का डिफरेंस, ओके, तो ये भी करेक्ट है। तो वन टू थ्री तो करेक्ट हो गए, ये इनकरेक्ट है, तो अपन लोगों का आंसर यही जाएगा, third option will be the answer, ठीक है। Now nineteen question की तरफ बढ़ते हैं हम लोग आगे बेटा। What would be the electrode potential for the given half cell reaction at pH is equal to five? तो pH is equal to five पे अपन लोगों को क्या करना है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालना है, ओके। आपको E not they ही रखा है इस रिएक्शन का, तो सी यहाँ पे अपन लोगों को क्या पता है बेटा, E निकालना है, और E is equal to what, E naught minus point zero five nine one upon what, यहां पे आएगा आपका फोर लॉग ऑफ, लॉग ऑफ क्या आएगा, यहां पे आएगा आपका H plus ion की concentration to the power four and partial pressure of oxygen, ठीक है। यही लिखा जाएगा बेटा इसका एक्सप्रेशन, ठीक है, ये तो अपन को पता ही है। ई नॉट आपको गिवन है, ई नॉट कितना है, ई नॉट देखो यहाँ पे अपन लोगों को ई नॉट दे रखा है one point two three minus point zero five nine one as it is है अपॉन फोर। अच्छा, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन जो है बेटा, आपको अगर स्टैंडर्ड कंडीशन पे देखें तो हम लोग वन बार प्रेशर कंसीडर करेंगे गैसेस फेस में, ठीक है, तो वो वन बार या वन एटमॉस्फेयर होगा, तो इसको तो वन बार लिख दिया अपन ने, ठीक है। अब बचा क्या है, log of H plus to the power four, तो ये फोर आगे भेज दो। यहाँ पे जब फोर आगे भेजेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा बेटा, फोर आ गया log of H plus ion की कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। अच्छा, अब यहां से क्या होगा, यहां से बेटा फोर फोर कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। यहाँ पे बचा one point two three, okay, <clears throat> minus, या हम लोग बात करेंगे यहाँ पे, इसको माइनस को अंदर भेज दो, तो यहाँ पे क्या बचेगा, point zero five nine one into what बेटा, minus log of H plus क्या कहलाता है, पीएच, ओके। आपको पीएच दे रखा है, कितना दे रखा है बेटा, फाइव, ओके, तो आप इसको फाइव लेके मल्टीप्लाई कर दो जरा, है ना, पीएच फाइव ही दे रखा है ना, ओके, सो पीएच आपको फाइव दे रखा है, ओके। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे यहाँ पे फाइव zero point two nine five five. इसको ऐड कर दो बेटा, क्लियर। तो यहाँ से क्या आएगा भाई, फाइव एंड यहाँ पे जो है आपका <clears throat> nine three twelve two two four and five one point five two five five, ठीक है। सो ये आपका न्यूमेरिकल बेस्ड प्रॉब्लम थी बेटा, इंटीजर बेस्ड, क्लियर। तो इसका आंसर जो आएगा वो one point five two five five आएगा। ओके, बढ़े आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। आप पढ़ो इस क्वेश्चन को ध्यान से कि भाई आपको एक इलेक्ट्रोकेमिकल सेल दे रखा है स्टेन स्टेनेस स्टेनस आयन का और जो है लेड का, ठीक है बेटा, ये दो इलेक्ट्रोड दे रखे हैं आपको। तो हमसे पूछा गया है कि इसका रेशियो लिखो जब ये इक्विलिब्रियम अटेन करता है, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम अटेन करेगा भाई, ओके भाई। अच्छा, तो हम लोग क्या करेंगे भाई, इसमें ई नॉट वैल्यूज दे रखी हैं क्वेश्चन में, ओके। तो इसका ई नॉट निकालेंगे जब इसका ई सेल का, इस गिवन सेल का, ठीक है बेटा। तो पहले तो E cell is equal to E naught cell minus point zero five nine one upon two log of क्या आएगा, लॉग ऑफ आएगा आपका sorry S N two plus upon P B two plus, यही लिखेंगे बेटा भाई। इसका ऑक्सीडेशन होगा, ये रिएक्टेंट साइड प्रोडक्ट साइड पे रहेगा, ये रिड्यूस होगा तो ये रिएक्टेंट साइड पे रहेगा, तो प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, क्लियर। इसी का रेशियो निकालना अपन लोगों को। जब इक्विलिब्रियम की कंडीशन एस्टेब्लिश होगी बेटा तो ये वैल्यू जो होगी वो किसके इक्वल हो जाएगी, ये वैल्यू आपकी के सी के इक्वल हो जाएगी या के इक्विलिब्रियम के इक्वल हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, समझ बात को। नाउ अब अगर हम देखें यहाँ पे कि ई नॉट निकालना है अपन को, ठीक है, ई सेल तो जीरो हो जाएगा बेटा इक्विलिब्रियम पे, तो ई नॉट सेल क्या आएगा आपका, ई नॉट सेल आएगा point zero five nine one upon two log of K C, ठीक है। अच्छा, यहां देखो बेटा ई नॉट कितना आएगा, इस पे हम जरा बात करते हैं, ठीक है। ई नॉट कितना आने वाला है, सी ई नॉट आएगा आपका standard electrode potential of lead E naught of Pb two plus to Pb minus E naught of S N plus two to S N, ठीक है। ये ई नॉट रहेगा। इसकी वैल्यू आपको कितनी दे रखी है बेटा, आ, जो है <clears throat> इसकी दे रखी है आपको minus zero point one three, minus zero point one three, और इसकी दे रखी है बेटा माइनस जीरो पॉइंट वन फोर, मतलब ये प्लस जीरो पॉइंट वन फोर आएगा, ठीक है। ओके, काफी क्लोज वैल्यू है ये दोनों, ध्यान से अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे क्या बचेगा बेटा, point zero one, okay, point zero one volt बचा। क्लियर। नाउ अपन लोगों के पास अब क्या बचता है, log of K C is equal to क्या आएगा बेटा, point zero one, okay, point zero one into two upon इसको मैं पॉइंट जीरो सिक्स के अराउंड लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा बेटा, टू अपॉन सिक्स आएगा, टू अपॉन सिक्स मतलब one upon three, okay, one upon three कितना होता है, जीरो पॉइंट थ्री थ्री, ओके। तो लॉग ऑफ के सी आ गया आपका जीरो पॉइंट थ्री थ्री, है ना। तो के सी कितना आएगा बेटा, Anti log of zero point three three, अच्छा एंटी लॉग ऑफ पॉइंट थ्री कितना होता है बेटा, टू, तो ये वैल्यू जो है कुछ टू से थोड़ी सी बड़ी आ रही होगी, अराउंड हम लोग इसको लिख सकते हैं टू पॉइंट वन थ्री या टू, यहाँ पे भी हम लोगों ने अप्रोक्सीमेशन माना था, तो अगर यहाँ पे पॉइंट जीरो फाइव नाइन वन होता तो ये वैल्यू थोड़ी सी थ्री से कम होती और ये थ्री से ज़्यादा होती, तो रफली इसको हम लोग कितना लेके चलें, ओके, इसको रफली टू पॉइंट टू के अराउंड हम लोग रख सकते हैं बेटा, ठीक है। तो <clears throat> हाँ टू पॉइंट वन थ्री जो है इसका आंसर है, ठीक है। तो टू पॉइंट वन थ्री इसको ले सकते हैं, ठीक है। इसको मैंने एंटीलॉग लेके देखा था बेटा, ठीक है, इसको एग्जैक्ट कैलकुलेशन में, तो रफ कैलकुलेशन भी अपनी उतनी ही आ रही है, ओके। चलो बढ़ते हैं आगे हम लोग, नेक्स्ट, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, ओके ओके, तो Electrochemistry का ये लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि भाई 108 gram of silver is deposited at cathode from silver nitrate solution by a certain quantity of electricity, ठीक है बेटा। अब देखो जब अपन लोग बात करते हैं कि सिल्वर नाइट्रेट के सॉल्यूशन से हम लोग सिल्वर को डिस्चार्ज कर रहे हैं, तो ये कितना है बेटा, सिल्वर डिस्चार्ज करने पे 108 ग्राम है, ठीक है। तो मतलब हमने क्या करा, एक फैराडे चार्ज पास कराया होगा, क्योंकि देखो एक मोल पास कराने के लिए बेटा एक मोल इलेक्ट्रॉन की जरूरत होगी। एक मोल सिल्वर को अगर आप डिस्चार्ज करा रहे हो, एक मोल सिल्वर का मतलब 108 gram silver, okay, that is equal to what, 1 faraday of charge, ठीक है।
The volume of oxygen gas produced at 273 and 1 bar pressure, ठीक है, from water by the same quantity of electricity, ठीक है। तो पहले तो ये समझ लो बेटा, 108 ग्राम का मतलब हमने चार्ज कितना पास कराया, 1 मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन के बराबर, मतलब 1 फैराडे, ठीक है। अच्छा, अब हमें क्या कराना है कि वो कह रहे हैं कि volume of oxygen gas produced, ठीक है, at 273 kelvin and 1 bar pressure from water by the same quantity of electricity, मतलब इलेक्ट्रिसिटी इतनी ही पास करा रहे हैं 1 फैराडे, कितनी ऑक्सीजन प्रोड्यूस होगी, ठीक है। तो जरा देखते हैं बेटा, वाटर का जब इलेक्ट्रोलिसिस कराते हैं ऑक्सीजन प्रोड्यूस करने के लिए तो रिएक्शन क्या लिखते हैं हम लोग, हम्म रिएक्शन क्या लिखते हैं बताओ? हम लोग लिखते हैं H2O gives what बेटा, O2, ठीक है, यहाँ पे plus four H plus plus four electron, ठीक है। अब देखो बेटा, इस रिएक्शन को अगर हम देखें तो वाटर का जो है एनोड पे जब इलेक्ट्रोलिसिस होता है तो एनोड पे जो है हमारी रिएक्शन में ऑक्सीजन इवॉल्व होती है, इक्वेशन ये बनती है वाटर के इलेक्ट्रोलिसिस के लिए, है ना। तो यहाँ पे कितने फैराडे करंट आ रहा है बेटा, 4 मोल अगर इलेक्ट्रॉन पास होंगे तब जाके 1 मोल ऑक्सीजन प्रोड्यूस होगा, मतलब 4 फैराडे से 1 मोल ऑक्सीजन आएगा, क्योंकि हमें ऑक्सीजन का वॉल्यूम पूछा है बेटा एसटीपी की कंडीशन पे। तो अगर हम बात करें यहाँ पे 1 फैराडे चार्ज ले रहे हैं हम लोग, तो मतलब ये कितना आएगा, one upon four F into one F, okay, that comes out to be बेटा one by four mole, one by four mole O two, ठीक है। अच्छा, एक मोल का वॉल्यूम कितना होता है एसटीपी पे, 22.4, तो वन बाई फोर का कितना होगा बेटा, that is 22.4, okay. यहां से क्या आ गया बेटा, 5.6 लीटर आएगा, okay. So this will be the suitable answer, okay, 5.6 litre. और ये भी आपका न्यूमेरिकल बेस्ड प्रॉब्लम ही थी, ओके। तो उम्मीद है समझ आया होगा आप लोगों को बेटा, क्लियर Electrochemistry. तो हमारा आज Electrochemistry का डिस्कशन ओवर हुआ, जिसमें हम लोगों ने करीब 21 क्वेश्चंस के थ्रू कॉन्सेप्ट्स को समझा, ओके। और ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है बेटा, और फॉर्मूले आप देख सकते हो यहाँ पे कि यूजुअली गिब्स फ्री एनर्जी और जो है नर्न्स्ट इक्वेशन से बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, फिर फैराडे लॉ, ओके, और uh, जो है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी पे बात होती है इसमें ज़्यादातर, ओके। तो अच्छे से आप लोग रिवाइज कर लो इस चैप्टर को और फॉर्मूले बेस्ड पे, और उनको कहाँ अप्लाई करना है, that's all, clear. तो चलिए, all the best, thank you very much.